Ranbir के साथ ये ताज्जुब था कि ये बहुत ही मतलब एक ट्रेडिशन ऑफ डिसिप्लिन इस एक्टर में है, होमवर्क करे लेकिन बिल्कुल कुछ जताना नहीं। Experience Dulquer, new generation, next generation, कमाल, ऐसी प्रोफेशनलिज्म, ऐसा बिल्कुल कोई ईगो नहीं। कारवां में अगर इरफान नहीं होता तो पता नहीं वो फिल्म क्या होती। वो भी बड़ा इंटरेस्टिंग था। अजय के साथ इक्वेशन बहुत अच्छी थी दिल जले में, शाहरुख के साथ वन टू का फोर की, आ, फिर मैंने आमिर के साथ सरफरोश की। हाँ, बहुत बढ़िया। वर्क वाइज तो बहुत अच्छी थी, दिल्ली बहुत खूबसूरत था, लेकिन हाफ शर्ट में मुझे विंटर में सड़कों पे फेंकते थे, एक सीन था, तो उसके बाद थोड़ा सा कुछ बीमार पड़ गया था मैं दिल्ली में, तो वो लेकिन वो या, या, यादगार है क्योंकि लगा कि भाई वाह योद्धा हूँ है, हाफ शर्ट पे, हाफ स्लीव शर्ट पे मैं विंटर में एक्टिंग कर गया। वो एक सीन है, टेररिस्ट कंबल में बांध के फेंक डालते हैं, एक यूनिवर्सिटी कैंपस पे शूटिंग थी। बट ग्रेट, वहाँ स्मिता जयकर और सोनाली, इनसे सॉर्ट ऑफ ताल्लुक बड़ा अच्छा था सब। जैसे मैंने कहा ना, तजुर्बे मेरे सब बहुत ही स्पेशल रहे क्योंकि क्लटर नहीं है ना। लोग जहाँ लोगों ने दो सौ फिल्में की होगी, मैंने सिर्फ साठ की है, तो एक हर मोमेंट स्पेशल रहता। वो राकेश रोशन का मिरेकल प्रोजेक्ट है मेरे समझ से कि आज आप, आज तो खैर मीडिया टेक्नोलॉजी सब बढ़ गई है, वो एक लीप ऑफ फेथ लेना जादू का और एलियंस का और सोलर सिस्टम से आवाज़ आ रही है और एक वो ट्यून है जादू की और प्रोग्राम है जो जो अगर आप पढ़ो और कोई आपको ऐसे बताए कि ऐसी फिल्म बन रही है तो आप हंसोगे कि ये क्या हिंदुस्तान में क्या ऐसा कौन समझेगा इस बात को। लेकिन वो जो गुड्डू जी, राकेश जी का जो कंट्रोल है इमोशनल और स्टोरी टेलिंग पे, तो लाजवाब है। और और एक ही सीन था, वो पता नहीं प्रोटेक्ट करता है ऋतिक के कैरेक्टर को, बच्चे को, जो प्रिंसिपल फादर प्रीस्ट होते हैं, वो कहीं पर I think ये नहीं यंगर जनरेशन नहीं, बच्चों को कहीं पर वो बात भा गई, तो वो जो बच्चे आज बड़े हैं तो वो भी ये जिक्र करते हैं कि आप उस फिल्म में थी। और उसकी वजह ये भी है कि बहुत सारे लोगों ने वो फिल्म देखी है, इतनी बड़ी हिट थी वो कि जहाँ आमतौर पे पच्चीस हफ्ते हिट फिल्म्स करती है, उन्होंने पता नहीं कितने पचास हफ्ते, और सबने देखी है because वो फैमिली फिल्म थी। तो ये वो एक समझ होना कि थीम भी थोड़ी सी ट्रिकी थी और फैमिली फिल्म बनाना, उनके बच्चे, उनके दोस्त, तो ये कमाल तो खैर फिर डायरेक्टर का ही है मेरे हिसाब से, और राइटर्स, क्योंकि राकेश जी स्क्रिप्ट पे बहुत काम करते हैं, दो तीन राइटर इनफैक्ट क्रिश पे तो आकर्ष भी को राइटर था और राकेश जी का एडी था। पोस्ट प्रोडक्शन मद्रास पे काफ़ी कोऑर्डिनेट आकर्ष ने किए। सो आकर्ष के गुरु हैं राकेश जी, मेरे बेटा आकर्ष जो फिल्म डायरेक्टर भी बन गया, राइटर भी है। तो हाँ, को, कोई भी लगे वेरी स्पेशल एक्सपीरियंस। barfi बस जैसे रोल था कर डाला, जो मुश्किल सीन थे शुक्र है एक एक टेक में हो गए, <laughs> नहीं तो हड्डियाँ टूट जाती। बट अच्छा इमोशन। रणबीर अगेन नए जनरेशन की आपने बात की, तो जो नेक्स्ट जनरेशन है आफ्टर आमिर, शाहरुख, अजय, वो एक मौका मिला कि, लेकिन ऑल्सो ऋतिक तो, लेकिन रणबीर के साथ ये ताज्जुब था कि ये बहुत ही मतलब एक ट्रेडिशन ऑफ डिसिप्लिन इस एक्टर में है। होमवर्क करे लेकिन बिल्कुल कुछ जताना नहीं, वेरी स्पेशल। तो रणबीर का भी मैं तो फ़ैन हूँ कि अच्छा एक्टर है बहुत। वो रिवर्स नेपोटिज्म है, बच्चे अब काम दे रहे हैं तो, तो आकर्ष की फिल्म थी, उसने बोला करो, मैं कर, काम नहीं है तो चलो करते हैं। <laughs> आ, क्या वो ठीक है, वो again experience Dulquer, new generation, next generation, कमाल, ऐसी प्रोफेशनलिज्म, ऐसा बिल्कुल कोई ईगो नहीं है। तो ये ये बहुत काबिल तारीफ़ है बात नई जनरेशन में कि you know मतलब एटलीस्ट जिनके साथ मैंने किया, और इतना भी कहूँगा कि बहुत सारे ऐसे हैं जो मतलब पता नहीं क्यों दिमाग ख़राब हो जाता है उनका, बट वो है ऐसे। तो ऐसे मैंने कि आइडियल वर्ल्ड नहीं है, और वो उनको डरना चाहिए because attitude काम कुछ कुछ हद तक आपको फेमस फेम देता रहेगा, बट ये डिसिप्लिन और इंटेंशन और बिहेवियर ये बहुत ज़रूरी है। मिले थे कारवां में एक सीक्वेंस मिला उनको लोकेशन पे, काम नहीं किया इरफान के साथ मैंने, बट वो तो आकर्ष के लिए बहुत ही मेजर पर्सनैलिटी है, क्योंकि कारवां में अगर इरफान नहीं होता तो पता नहीं वो फिल्म क्या होती। और इरफान ने जो काम किया है वो तो खैर बहुत ही मतलब ब्रिलियंट, मतलब जैसे कहते हैं ना कि असली, जिसको कहते हैं ना, मतलब स्टारडम की बात नहीं कर रहा मैं, ये एक्टर, ग्रेट एक्टर्स के अंदर वो मैं इरफान को लिस्ट कर सकता हूँ। हालांकि मैं इंडियन सेंसिबिलिटी के एक्टर्स को ज़्यादा ऐसा नहीं अहमियत देता, बट इरफान को ज़रूर दूंगा। वही रिवर्स नेपोटिज्म, कोई भी कर सकता है, उसने बोला बाप है चल कास्ट कर दो, बट मज़ा आया।
भुज की सर्दी में शूट करके। अच्छा था। क्या अपने लोग, क्या आकाश के सेट पे क्या होता है, एक बहुत अपनापन होता है, वो एक फैमिली चलती रहती है। वो प्रोजेक्ट तो है, काम भी करता है, लेकिन वो सबको साथ लेके चलता है, टेक्नीशियंस को बहुत प्यार करता है, तो वो देख के अच्छा लगता है कि कोई सब सब बराबर है वाली जो फीलिंग है।